हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? नवरात्रि के पहला दिन के लिए बहुत बहुत शुभकामना। और ये रेसिपी अब तक ना आपने देखा है ना कभी खाया होगा, तो चलिए मैं बताती हूँ कैसे बनने वाला है। इसके लिए मैंने सारी वेजिटेबल कम से कम दो कटोरी ले लिया है, चौकोर टुकड़ों में कट करके। शिमला मिर्ची है, गाजर है, मटर है, बीन्स है और यहाँ पे मैंने कॉर्न भी ले लिया है। और सबको मैं फिफ्टी परसेंट कुक करूँगी। मैं ओवन में कुक करने के लिए रख दी फिफ्टी परसेंट के लिए। और ये देखिए चना दाल है और मूंग दाल है, जिसे मैं रात भर भिगो दी थी। भिगोने के बाद उसे अच्छे से धो के छान के पीस के फिर उसके बाद आठ घंटे के मैं इसे फूलने के लिए रख दी थी। देखिए फूल के डबल हो गया है, जैसे इडली का बेटर होता है ना वैसे यही होता है। तो पूरा कम से कम आठ घंटे के लिए मैंने रख दिया था। सुबह ही मैंने पीस के इसे रख दी थी और दिन भर रात को मैं बना रही हूँ, पूरी दिन भर में अच्छे से फूल गई थी। और इसमें फूलने के बाद ना तो इसमें हम बेकिंग पाउडर डालेंगे, ना तो सोडा डालेंगे और ना तो इनो डालेंगे। अगर ठंडी में नहीं फूलेगा तो इनो डालना। तो देखिए मैं बताऊँगी कितना क्या है। यहाँ मैंने थोड़ा सा आधा इंच मैंने अदरक को घीस के ले लिया। यहाँ पर चना दाल एक कटोरी था, आधा कटोरी मूंग दाल, उसे अच्छे से धो के भिगो के मैंने फूलने के लिए रख दिया था। फिर उसे पीस ली थी, कुछ भी नहीं डाली थी, बस ऐसी पीस ली थी। यहाँ मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला, थोड़ी सी धनिया पत्ता डाला है, अदरक को घीस के डाला है। और अगर आपको डालना है मतलब ना थोड़ी तीखा के लिए तो काली मिर्च चाहे ग्रीन चिली को चॉप्ड करके डाल सकते हैं। मेरे बच्चे नहीं खाते ग्रीन चिली, इसलिए मैं नहीं डाली। और मैं इसमें आधा चम्मच शक्कर डाली हूँ और इसे अच्छे से फेंट लूँगी। इतना नहीं मतलब बहुत ज़ोर ज़ोर से नहीं, पर अच्छे से फेंट लेंगे। और इसे क्या करेंगे, इडली के जो बर्तन है उसमें बनाएंगे हम। और बहुत हेल्दी टेस्टी, बच्चों को पसंद, बड़ों को पसंद, बूढ़ों को, सबको पसंद आने वाला है और यूनिक है। अब तक ना आपने कभी रेसिपी देखी है, ना ट्राई करी, ना कभी खाई है। तो इडली के बर्तन ले ली मैंने, इसमें पहले से तेल लगा के घिस करके रख दी हूँ और इसके मोल्ड में मैंने पानी गर्म करने के लिए भी रख दी हूँ गैस पे। तो सारे मोल्ड में मैं फिल कर लूँगी। फिल करने के बाद मैं आपको दिखाऊँगी। तो चलिए हम चलते हैं रखने के लिए इसको। तो पानी मेरा पहले से गर्म था, इसमें पूरी मतलब तीनों स्टैंड लगा दूँगी। ये तीनों स्टैंड लगा दूँगी, कम से कम पंद्रह से बीस मिनट मीडियम और लो के बीच में गैस की फ्लेम छोड़ दूँगी। तब तक अच्छे से ये कुक हो जाएगा। कुक होने के बाद दिखाऊंगी मैं। तब तक चलते हैं सब्जी पे। तो मेरी मैं ओवन में सब्जी रख ली थी और इसे छन्नी में छान के ले ली थी। देखिए फिफ्टी परसेंट, ज़्यादा नहीं, फिफ्टी परसेंट मैंने अच्छे से इसे उबाल लिया है। इसके बाद मैंने एक बर्तन लिया, बर्तन में दो चम्मच मैंने तेल लिया, ज़्यादा नहीं, दो चम्मच मैंने तेल लिया है। और ये इसके बाद मैंने जीरा ले लिया एक चम्मच और एक मैंने मीडियम साइज़ के प्याज को चॉपर में चॉप्ड कर लिया है। उससे ना अच्छे से ब्राउन कलर आने तक, गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसे कुक करेंगे। और जो मैं यहाँ फिलिंग बना रही हूँ वेजिटेबल का, ये फिलिंग आप चाहे तो उसे पराठे में भर के बच्चों को दे सकते हैं, चाहे तो इसकी सैंडविच बना सकते हैं। तो मैंने क्या किया ना, इसे चॉपर में चॉप्ड कर लिया, क्योंकि अगर बड़े-बड़े रहेंगे ना तो अच्छे से ना मतलब इडली में फील नहीं होगा और बच्चों को मुंह में आएगा तो वैसे ही छांट के निकाल देते हैं, अलग कर देते हैं। तो थोड़ी सी मैं चॉपर में जैसे क्रश कर ली, ज़्यादा बारीक नहीं, क्रश कर ली हूँ। इसके बाद क्या करेंगे, इसे अच्छे से रोस्ट करेंगे, दो चार मिनट रोस्ट करेंगे। इसके बाद बाकी सामान इसमें डालेंगे। तो मैं यहाँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल रही हूँ।
टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालूँगी, इसे थोड़े अच्छे से मिक्स करूँगी। क्या है कि नमक डालने से थोड़ा जल्दी कुक होता है। और ये फीलिंग आप रख सकते हैं कम से कम फ्रिज में चार दिन। आप चाहे तो इसी फीलिंग से सैंडविच बना सकते हैं, बहुत यमी लगती है, बच्चों को पराठा बना सकते हैं। तो इसे मैं अच्छे से मिक्स करूँ। हाँ, अगर आपको यहाँ मसाला बना डालना है तो इंडियन मसाला डालिए, पर मैं यहाँ पेरी पेरी मसाला डाल रही हूँ क्योंकि पेरी पेरी मेरे बच्चों को थोड़ी फ्लेवर अच्छी लगती है, तो मैंने पेरी पेरी फ्लेवर से बनाई। देखिए पेरी पेरी फ्लेवर आजकल हर जगह मिल जा रही मसाले, उस फ्लेवर से मैंने बनाया है। नहीं तो आप एक काम करना, इंडियन मसाले होते हैं ना, जैसे सब्जी वाले मसाले, थोड़ी सी जीरा, थोड़ी सी धनिया, हल्दी, थोड़ी सी रेड चिली पाउडर और थोड़ी सी गरम मसाला डाल दीजिए, अगर कुछ भी ना ये ना हो तो। मेरे पास ये था तो मैंने ये डाला। अगर हाँ मैगी मसाला हो तो ये हटा के मैगी मसाला का फ्लेवर डाल दीजिए। इसके बाद में थोड़ी सी ना पाव भाजी की जो होता है मेसर, उससे मैं थोड़ी सी मेस कर ली इसे। इसे मेस करने से अच्छे से मिक्स हो जाएगा और ये फटाफट बन के मेरी रेडी हो जाएगी फीलिंग। तब तक मेरी इडली अच्छे से कुक हो रही थी, मैं भी उसे देख रही थी बीच में, और ये भी बन रही थी। आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर करना, बहुत हेल्दी भी है और टेस्टी भी और बच्चों को भी पसंद आएगी। तो बच्चों को फ्लेवर देने के लिए मैंने यहाँ पेरी पेरी डाल दिया, क्योंकि बच्चों को फ्लेवर अलग ही होता है, उन लोगों को बोलते कि एक ही जैसा हर बार फ्लेवर मम्मी मत बनाया करो। इसके बाद मैंने क्या कहते हैं, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल दी थी, क्योंकि ग्रीन चिली तो मैंने डाला नहीं, तो थोड़ी सी मैंने चिली फ्लेक्स डाला यहाँ पे। आपको इंडियन टच देना है तो ग्रीन चिली आप डाल देना। इसके बाद मैं यहाँ ना डाली हूँ थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी काली मिर्च मैंने डाला है, दो तीन चुटकी, और ये बन के रेडी हो गई है। तो इसे मैं ठंडा करूँगी। ठंडा करने के बाद इसमें और जो चीज़ें दो हैं वो जाएंगी। तो देखिए इसे अच्छे से करते करते कम सात से आठ मिनट हो गया है, तो ये पूरी अच्छे से ठंडा हो जाएगी। इसके बाद डालेंगे। तो उससे पहले मैंने क्या किया, थोड़ी सी ना मैं यहाँ बटर डाल दी कि थोड़ी सी ड्राई मुझे लग रही थी, तो मैंने बटर डाल दिया। अब ड्राई फील करेंगे, चाहे सैंडविच हो, चाहे इडली हो, चाहे पराठे हो, तो निकल जाएगा। तो इसको एकदम सॉफ्ट और मतलब मॉइस्चर बनाने के लिए थोड़ी सी हम इसमें चीज़ डालेंगे और थोड़ी सी पनीर, पर ठंडा होने के बाद। तो ठंडा हो गया तो मैंने चीज़ को घीस लिया, क्योंकि क्या है कि बच्चों को अगर हेल्दी खिलाना भी है और टेस्टी भी, तो उनके पसंद का कुछ तो सामान डालना पड़ेगा। तो मैंने चीज़ यहाँ डाल दिया घीस के, पर ठंडा होने के बाद गरम-गरम डालेंगे तो पूरी मेल्ट हो जाएगी। और इसी में मैंने एक पनीर को लेके स्लाइस पचास ग्राम लगभग होगा मेरे पास रखा रहता तो उसे भी घीस दी, और इसे भी घीसने के बाद मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मैं बाउल में मिक्स करके देखे ले ली। अब इस फीलिंग से आप सैंडविच बना सकते हैं, इडली में फिलिंग कर सकते हैं, जहाँ फिलिंग करना करके बच्चों को आराम से दे सकते हैं। इसे रोल भी बना सकते हैं। तो देखिए मैं इडली मेरा ठंडा हो गया था, मैं आपको थोड़ा भी गर्म है तो मैं पहले एक निकाल के दिखा लेती हूँ आपको। तो देखिए ऐसे सब मैं निकाल ली। निकालने के बाद क्या करना है ना, एक स्कूपर आता है, अगर आपके पास स्कूपर हो तो ठीक है, तो पीछे के पार्ट में, और नहीं तो क्या करना आप ना, चम्मच जो होता है ना घर की छोटी वाली चम्मच ले लेना और बीच से उसे निकाल देना, ज़्यादा नहीं बीच से निकालना है। थोड़ी यूनिक तरीके से बच्चों को देंगे तभी वो खाएँगे। और शौक से अगर आपको नहीं खाना है ना तो इस इडली को ऐसी हरी चटनी के साथ, सांभर के साथ, चाहे चटनी के साथ भी खा सकते हैं। इस इडली को बहुत टेस्टी और हेल्दी है, इसलिए मैंने बोला कि चलिए तो बच्चों को देने के लिए मैंने यूनिक तरीका से ऐसे बनाया। तो ऐसे सारी इडली को इसके ऊपर से निकाल के अंदर की फीलिंग ज़्यादा नहीं, नीचे की पार्ट रहनी चाहिए, पूरी आर पार नहीं, ऐसी होनी चाहिए कटोरी जैसे। उसके बाद उसमें फिल करेंगे। फिल करने के बाद इसे थोड़े से तावे पे सेकेंगे। और इस बेटर से मैं आपको दो रेसिपी दिखाऊँगी, एक इसकी चीले बनाएँगे और एक इसकी मैंने इडली बनाई, फिलिंग वाली इडली बनाई मैंने। जब तक मैं भर रही थी तब तक मेरा तावा गर्म हो गया था, तो मैंने चार भर के रेडी कर लिया है। इस पर थोड़ी सी बटर डालिए, क्योंकि बटर डालेंगे तो थोड़ी इसकी टेस्ट अच्छी आती है। बटर हो नहीं हो तेल तो तेल भी डालिए, पर मैंने थोड़ा यहाँ बटर डाला। जो पार्ट में फिल किए थे ना वही डालेंगे नीचे, ताकि थोड़ी ना मतलब गिरे ना, उससे पहले पूरा अच्छे से वो सेट हो जाए। तो थोड़ी सी चीज़ मेल्ट होगा ना तो अच्छे से वो सेट हो जाए। तो मैं चारों यहाँ डाल दूँगी। थोड़ी सी बटर कम लगे तो मैंने और डाला यहाँ पे। और यहाँ गैस की फ्लेम लो नहीं होगी, हाई नहीं होगी, मीडियम रहेगा। तो ऐसे पलट के मैं सेक कर लूँगी, सेक लूँगी अच्छे से। सेकने से क्या होगा ना, थोड़ी और क्रिस्पी हो जाएगी और अच्छी इसकी टेस्ट होती है। और बटर डालेंगे तो सबसे यूनिक होती है। अगर आपको अंदर फिल नहीं करना है ना तो ऐसे ही मतलब कि इडली को कट कर लीजिए चार भागों में, और जब फ्राई इडली होता है वैसे हल्की से सेलो फ्राई रोस्ट करके बना सकते हैं, तो ये भी यमी लगेगी। तो देखिए इसे मैंने चार करके रेडी रख लिया। इसके बाद मैं इसे साइड में कर कर के हटाऊंगी और इसे निकाल लूँगी। और पता है ये मैंने क्या किया ना, बनाने के बाद एक और आपको दिखाती हूँ इसके मतलब कि चीले, चीले बोले उत्पम बोले, पर चीले सबसे बेस्ट होते हैं। तो इडली वाला फीलिंग मेरे बच्चों को दिया और चीले हम लोग खाए थे। तो आप इस तरीके से रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और कमेंट करके बताना कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर आपको कुछ और सीखना है तो प्लीज़ प्लीज़ कमेंट करिए। और हाँ, मैं अब कल से मैं ला रही हूँ शाम को इसी चैनल पर केवल बेकरी आइटम। शाम को बेकरी आइटम रहेगा और दिन में बारह बजे मेरी कुकिंग की आइटम रहेगी। तो जो भी रेसिपी होगा कुकिंग का बारह बजे मिलेगा, आप देख लीजिए। और जो बेकिंग सीखना है जिससे वो शाम को मिलेगी, आठ नौ बजे के बीच में मिलेगी। मैं देखती हूँ, टाइम सेट करती हूँ। और मतलब आज भी यूनिक रेसिपी है, शाम का ज़रूर आप देखना। था देखिए मेरी इडली हो गई, एकदम यूनिक है। कल मैंने ब्रेड बनाया था, आप बता नहीं सकते कि मतलब बिना केमिकल का इतना अच्छा मैंने घर पे ब्रेड बनाया है। क्योंकि पता मेरी बेकरी की खुद ही सेलिंग होती है, लोगों का डिमांड रहता है तो मैं वैसे सेल करती हूँ। और सैंडविच का बड़ा सा बनाई थी मैंने ब्रेड, तो ये देखिए मैंने उसी का बेटर बचा था, तो मैंने बोला चलो क्यों ना इसमें आपको एक और रेसिपी सिखा दूँ। तो चीले के जैसे ऐसे फैला दीजिए और जो फीलिंग है वो फीलिंग उस पर भर दीजिए। अगर आपको वो फीलिंग नहीं चाहिए तो ऐसे सादा भी अच्छा लगेगा, नहीं तो क्या करना, टमाटर, प्याज, हरी मिर्ची, धनिया को चॉपर में चॉप्ड करके वो भी डाल के फीलिंग बना लीजिए, तो वो भी फीलिंग चलेगा यहाँ पर। पर मेरे पास वो फीलिंग बचा था तो मैंने इस पर डाल दिया।
ये जब फिलिंग रेडी रहेगा ना तो आप इसे रोल बना लीजिए, सैंडविच बना लीजिए, पराठे बना ले, कुछ भी बना ले, पर बच्चों को थोड़ी हेल्दी दे और टेस्टी भी दे, तभी वो खा पाएँगे। और मेरे चैनल पर आप अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ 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 आपसे रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब मत करिए अभी, लेकिन हाँ मेरी रेसिपी ट्राई करिए, उसके बाद मुझे फॉलो ज़रूर करिए। सुबह मिलूँगी बारह बजे कुकिंग रेसिपी में, शाम को मिलूँगी, टाइम अभी सेटिंग नहीं है, सेट करके आठ नौ बजे के बीच में मैं आपको सेट करूँगी बेकिंग आइटम। बेकिंग में अगर आपको कुछ भी सीखना हो, केक से लेकर कुछ भी कुछ भी सीखना, आज सरप्राइज़ है, मतलब यूनिक है, हेल्दी है बेकिंग और रेसिपी। कल मैंने ब्रेड डाला था, आप ज़रूर देखना बेकिंग भी और कुकिंग में जो आपका डिमांड रहेगा मैं ज़रूर लाऊंगी। यहाँ मैंने चीले को लो फ्लेम पे सात से आठ मिनट धीरे धीरे ढक के पका ली। उसके बाद फिर मैंने पलट दिया, फिर उसे मैं ढक दी और टोटल दस मिनट में स्लो फ्लेम पे धीरे धीरे चीले पकती हैं और ये यूनिक लगती है, बहुत टेस्टी। देखिए ये बताएंगे आप कितनी अच्छी और चीले बन गई हैं। तो आप बनाइए और कमेंट करिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि रेसिपी आपको कैसी लगी। तो कल मिलते हैं इसी टाइम पे।